तो आज हम पढ़ने वाले हैं लिमिटेशन आफ डी ब्रॉगली इक्वेशन तो बेसिकली स्टुएंट्स पिछले वीडियो में हम पढ़के आए हैं कि किस तरह के से साइन्टिस डी ब्रॉगली ने यह बताये थे कि जो इलेक्ट्रॉन है जो कि एक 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 एक्टम के नुकलिस के चाओ तरफ रिवाल कर रहा है उसके अराउंड ओके तो यह जो इलेक्ट्रॉन है यह दोनों टाइप का बिहेवियर या नेचर शो करता है याने कि यह जो इलेक्ट्रॉन है वो पार्टिकल नेचर भी करता है तो साथ में वेव नेचर भी करता है और इसी के पेस पेस साइंटिस डी ब्रॉगली ने एक equation दिया था that is lambda which is the wavelength actually for that electron and lambda was equal to h upon mv तो ये एक equation दिये थे actually scientist डी ब्रॉगली ने but इस डी ब्रॉगली के equation में भी कुछ कमी थी एक limitation थी आज वही चीज इस वीडियो में cover करेंगे तो चली करते हैं start तो जो scientist डी ब्रॉगली ने actually एक equation दिया था तो ये जो डी ब्रॉगली का equation है वो applicable नहीं होता है heavy masses के लिए यानि कि जो डी ब्रॉगली का equation है वो सिर्फ और सिर्फ apply होता है उन particles के लिए जिनका mass बहुत कम होता है light weighted के लिए जैसे कि electron हो गया तो ये जो डी ब्रॉगली का equation है यही बोला गया कि applicable नहीं है यूज नहीं होता है heavy masses के लिए इसलिए क्योंकि ये जो heavy mass के जो particle होते हैं उनकी जो wavelength होती है जिसको हम lambda symbol से represent करते हैं तो ये जो उन heavy masses की जो wavelength होती है वो बहुत कम होती है बहुत छोटी होती है और क्योंकि ये wavelength बहुत छोटी होती है तो उसको identify करना या measure करना या calculate करना possible नहीं हो पाता है तो जैसे कि मानलेटे students एक example लेते हैं कि एक हमने 100 gram का एक heavy stone लिए है एक पत्थर लिए है जो कि मूँ कर रहा है एक fixed velocity मानलेटे है 100 cm पर second याना कि एक second में वो 100 cm का distance cover कर रहा है तो उस condition पे जो wavelength होगी इस heavy stone के लिए तो उसको calculate कैसे करेंगे इस scientist D. Broglie के equations है that is lambda equal to h upon mv तो चलिए h क्या है h होता है planks constant इसकी value हमने बता चुके है 6.62 into 10 to the power of minus 34 kg square meter per second then mass mass जो है वो 100 gram लिए है अब क्योंकि plank constant में हमने kilogram unit लिए है तो इस 100 gram को convert कर देंगे kilogram में 100 gram को kilogram में लिए सकते हैं 0.1 kilogram then v is what v is velocity velocity लिए है हमने 100 cm per second but यहाँ पर meter में है तो इसको convert कर देंगे meter में तो 100 cm convert हो जागा meter में तो 1 meter per second हो जाएगा okay and जब इसको solve करते हैं calculate करके तो answer मिलता है 6.62 into 10 to the power of minus 33 meter तो जैसे के students अभी हमने यह calculate किये है that is wavelength तो उसका जो value आई है वो है 6.62 into 10 to the power of minus 33 meter तो 10 to the power of minus 33 इसका मतलब यह है कि जो यह wavelength है वो बहुत ही छोटी है and इसको identify करना literally possible नहीं होगा okay तो इस वज़े से यहाँ से conclusion आता है कि जो heavy particles होते है in heavy particles में particle nature जो है वो dominant होता है main main की जो feature है जो nature है in heavy particles का वो particle nature ही carry करते है and wave nature जो है वो important नहीं होता है क्यों क्योंकि यह जो heavy particles से उनकी wavelength बहुत कम होती है तो यह wave nature को अतना clear cut way से आपको represent नहीं कर सकते है okay तो इस वज़े से जो heavy particles है इन में generally जो dominant जो important factor होता है वो particle nature होता है और wave nature देखने को नहीं मिलता है क्यों क्योंकि यह light weighted होते है तो इन light weighted particles के लिए इनका जो wavelength है वो easily observe किया जा सकता है तो इस wavelength को measure करना बहुत easy होता है इस type के light weighted particles जैसे की electron के लिए तो इसके लिए भी चली example देखते है कि अगर हम इसी formula का that is d Broglie equation का use करेंगे इस electron के लिए तो इसकी wavelength कितनी आती है तो basically हमको पता है कि एक electron का जो mass होता है वो 9.1 into 10 to the power of minus 31 kg होता है and जिस velocity से move करता है तो वो है 6 into 10 to the power of 8 meter per second तो इस condition पे अगर हम d Broglie equation का use करते वे अगर wavelength को calculate करते हैं तो formula है lambda equal to h upon mv h होता है plank constant जिसकी value हमको पता है 10 to the power of minus 34 kg square meter per second होता है mass अभी हमने बताया थे कि 9.1 into 10 to the power of minus 31 kg होता है right and जो velocity है वो है 6 into 10 to the power of 8 meter per second जब इसको calculate किया गया solve किया गया answer मिलता है हमाई पास 1.21 into 10 to the power of minus 12 meter तो इस चीज़ को समझे अगर यहाँ पे इस meter को हम picometer में convert कर दे तो हो जाएगा यह 121 picometer तो यहाँ पे students जो हमको value मिली है इस wavelength की okay एक electron के wavelength की जो value मिली है वो मिली है 1.21 into 10 to the power of minus 10 meter अगर हम इसको picometer में बता है तो यह हो जाएगा 121 picometer तो यह value जो है हम इसको easily measure कर सकते हैं okay and यह जो हमको value मिली है 121 picometer तो जो x-rays होती है उन x-rays की जो wavelength होती है वो उनके लिए भी 121 picometer ही होती है okay इतना clear है students तो अब इस चीज़ को समझे कि क्योंकि हमाया daily life में heavy mass substances जो हैं वो generally हम use करते हैं and हम लोग इतना electron के जितने lighter matter को use नहीं करते हैं in the real life okay तो अगर हम students जब कभी daily life के point of view से बात करते हैं तो वहाँ पर यह d-broggly का equation जो है वो apply नहीं होगा क्योंकि d-broggly का जो actually जो feature उन्होंने explain किये थे वो wave nature के लिए ही explain किये थे okay तो उन्होंने actually जो equation भी दिया था d-broggly का equation वो wave nature के लिए ही था क्योंकि wave nature की ही एक property होती ही wave length okay तो इस वज़े से जब कभी हम daily life के point of view से बात करते हैं तो जो wave nature है वो heavy object के लिए कभी भी position नहीं करता है उतना important नहीं होता है तो क्योंकि इस lecture में हम already समझ चुके हैं कि heavy particles इसकी wave length क्योंकि बहुत कम होती है उसको measure करना possible नहीं होता है इस वज़े से तो daily life में भी जो हम चीज़ें यूज करते हैं वो heavy weighted ही होते हैं okay तो जो daily life के point of view से हम बोलना चाह रहे हैं कि d-broggly equation जो है वो अतना important नहीं होता है okay students तो यही limitation थी इस d-broggly के equation की I hope आपको clear हो गया होगा अगर आपको माई वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या knowledge मिला तो please हमाई चैनल को subscribe किजिए और वीडियो को like ज़रूर करें आज के लिए इतना ही thank you